नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ग्यांदा नॉलेज में दोस्तो इसमें कोई संदे नहीं कि घर का मुखे द्वार ही घर के अकर्शन का सबसे बड़ा क्यंदर होता है ऐसे में यदि घर का द्वार वास्तो के अनुसार बना हो तो घर में रहने वाले लोगों को स्वास्तेसबंदी परशानियों का सामना नहीं करना पड़ता और साथ ही घर में सदय सुक शांती बनी रहती है दोस्तो आज हम आपको ऐसे उपाय बताएंगे जिनका हिस्तमल यदि आप सुबा उठकर दरवाजा खोलते समय करेंगे तो आपको घर में कभी धन और सुक की कमी नहीं होगी वैसे वास्तो के नुसार आपके घर का मुख्य द्वार आपको कई परिशानियों से बचा सकता है ऐसे में यदि आप भी घर में हो रही छोटी मोटी परिशानियों से चूज रहे हैं तो एक बार ये उपाय आप जरूर करें इन उपायों से आप अपनी परिशानियों से निजात पा सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं तो सबसे पहले उपाय के नुसार जब भी आप सुबह अपने घर का दर्वाजा खोलें तो गंगा जल का छिड़काव जरूर कर दें और साथ ही दोस्तों दर्वाजे पर स्वस्तिक बनाएं ये स्वस्तिक आप हल्दी या कुमकुम से भी बना सकते हैं इसके इलावा इस बात का ध्यान रखें कि ये काम आपको सुर्योदे से पहले करना है अगर आप सुर्योदे से पहले नहीं उठ सकते हैं तो कोशिक करिये कि जितना जल्दी उट सके उतना बेहता रहेगा इसके इलावा घर के दर्वाजे पर अशोक या आम के पत्तों को मूली से बांद कर जरूर लगाना चाहिए बता दें कि इस से कोई भी नकरात्मक शक्ती आपकी घर में परिवेश नहीं करवाएगी इन कामों को अपने द्यानिक जिवन में जुरूर अपनाएं और ठेर सारी खुशियां पाएं तो दोस्तों ये थी आज की हमारी उशिष जानकारी उमीद है आपको ये जानकारी जूरूर पसंद आई होगी अगर जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों वारिष्टेदारों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें खन्यवाद